जन्मभूमि टाइम्स से मैं हूं आपके साथ हर्षिता और आप देख रहे हैं आवाज टीवी। चलिए करते हैं खबरों की शुरुआत। मंगलवार को सावन की शिवरात्रि के पर्व पर मंदिरों में श्रद्धालुओं ने भगवान शिव का जलाभिषेक किया। तड़के से ही मंदिरों के कपाट सुबह चार बजे खोले गए। कांवड़ियों ने और अन्य श्रद्धालुओं ने भगवान शिव का जलाभिषेक किया। इसके साथ ही डाक कावड़ और निजी वाहनों से गंगा जल लाने वालों की भी भीड़ रही। खास बात यह रही कि निजी वाहनों से जल लाने वालों के साथ महिलाएं भी बड़ी संख्या में शामिल रही। आदमपुर मंदिर के पुजारी ने बताया कि मंगलवार को भी कांवड़ियों और अन्य श्रद्धालुओं को अलग अलग प्रवेश कराकर अलग अलग निकासी की जा रही है। भोलेनाथ ने बताया कि श्रद्धालुओं का तांता लगातार बना हुआ है। सुरक्षा की दृष्टि से नगर और ग्रामीण क्षेत्रों के मंदिर में पुलिस बल तैनात रहा। कस्बा आदमपुर में क्षेत्राधिकारी सतीश चंद्र पांडे ने पहुंचकर सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया। इस मौके पर थाना प्रभारी राम प्रकाश शर्मा भारी पुलिस बल के साथ मौजूद रहे। अमरोहा से संवाददाता नरेंद्र सिंह मुबारकपुर की रिपोर्ट। अभी की खबर में बस इतना ही। देश दुनिया की खबरों के लिए देखते रहिए आवाज टीवी। अपने आसपास की खबर को प्रसारित करने के लिए हमारे WhatsApp number seven five one seven five six zero one zero one पर संपर्क करें। Web portal JBT Awaaz dot com log in करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और प्ले स्टोर से JBT आवाज ऐप डाउनलोड जरूर करें।